इससे बढ़कर मैंने वहाँ एक रिलेशनशिप देखा जो हमारे पास इंडिया में नहीं मिलती, जो मुँह बोला रिश्ता अरबों में हुआ करता था, वहाँ बहुत अभी भी वो चीज़ है, क्योंकि वहाँ होता ही है कि बच्चे कभी पैदा होते सिंगल पेरेंटिंग होती है या पेरेंट छोड़ देते हैं उनको, जिम्मेदारी लेना नहीं चाहते, गवर्नमेंट को बोलते हमसे नहीं पालना हो रहा, तो गवर्नमेंट एक तो पैसा देती पेरेंट्स को, अगर वो भी नहीं बोले तो उनको पालने के लिए गवर्नमेंट बच्चों को ले लेती है और गवर्नमेंट फिर किसी और को देती है। तो जब वो दे देती है वो बच्चे बिल्कुल बच्चे जैसा रहते हैं। तो मैंने कुछ लोगों को देखा जिन्होंने ईसाई बच्चों को पाल लिया मुसलमान फैमिलीज़ में, क्योंकि अब वो ऑर्फन था ना, यतीम था, बोल के पाला कि हम वो नहीं है तुम्हारे माँ बाप, लेकिन हम तुमको किफ़ालत करेंगे, रखेंगे अपने पास। जो बच्चे वो तरबियत में बड़े थे, ऐसे कुछ बच्चों से मुलाकात हुई, माँ बाप मुसलमान और गोद लिया हो बच्चा, गोद नहीं लिया हो, किफ़ालत, चूँकि अब वो वहाँ गोद का ही टर्म यूज़ होता गोद लेने का, मतलब एडॉप्शन का, बट किफ़ालत की हुई उन्होंने बच्चे की, और वो इतना इताअत गुजार फरमाबरदार है जिसकी कोई इंतहा नहीं। तो मैंने कभी कभार मुसलमान बच्चों को भी नहीं देखा इतना कि हम लोग गए एक फैमिली में तो बोले ये जॉन है और जॉन मेरा पास बचपन से रहा, चूँकि इसके माँ बाप ने छोड़ दिया था, ये पहले बता दिया उन्होंने, तो कुछ चीज़ें उसकी है ऐसी, तो आप कंसिडर करना, टैटू बनाया हुआ है आंख पर, छोटे छोटे कपड़े पहनता, बट घर के अंदर ऐसा ट्राउजर्स, हम उसकी चॉइसेस को नहीं रोक सकते ना, उसकी अपनी चॉइस है ज़िंदगी की, बट हमारे साथ रहता, ऊपर के रूम में रहता है और हमारे घर के पूरे मतलब ऐसा काम कर रहा है, ऐसा उसका सगा बच्चा ही काम करता हूँ, सामान लाना ले जाना, गाड़ी चला रहा, बाप को ले जा रहा, बाप को ला रहा, और जॉब करता फायर ब्रिगेड में, वहाँ से आता, दो दिन की छुट्टी होती हमारे साथ बिताता, फिर चल जाता अपने जॉब। और उसके माँ बाप का भी उसको पता चल गया तो महीने में एक आध बार उनके पास भी एक दिन के लिए जाके आता, वहाँ भी जाता, चूँकि हमने उसको बोले वो भी तेरे माँ बाप जाया कर, फिर हमारे पास रहता और सारी सर्विसेज ऐसी दे रहा हो जैसे कि एक सगा बेटा देता है अपने वाले। ये एक यूनिक चीज़ थी जो जनरली लोगों में ऐसे बॉन्डिंग बगैर रिश्तों की होना बहुत यूनिक था। बहरहाल वो भी देखने, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये इस्लाम में प्रेफरेबल जायज़ है, बट ज़मीन ज़माना हालात के हिसाब से चीज़ें होती हैं। उन्होंने किफ़ालत की नीयत से पाला ताकि वो बच्चा इस्लाम से मुतासिर हो, नज़दीक आए, दीन को समझे, और बहरहाल बाकी पर्दे वगैरह की सारी एहतियातें उससे वो कर ही रहे, बट वो रहता है उनके घर के अंदर ऊपर, वो सिस्टम है बहरहाल। तो माशाअल्लाह ये मतलब एक यूनिक चीज़ थी और ये मेरा एक यूनिक तजुर्बा था इस मामले में कि वहाँ लोग ahsas कमतरी के अपने रिलीजन के एतबार से बहरहाल नहीं है।
अस्सलाम वालेकुम। आप भी हमारे इस काम में तआवुन करें अपनी ज़कात व सदक़ात के ज़रिए। डोनेशन डिटेल्स के लिए डोनेट पर क्लिक करें। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आए हैं तो इसे शेयर करें और सवाब के हकदार बनें। रोज़ाना हमारे वीडियोस को पाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। हमसे दीगर सोशल मीडिया पर जुड़ने के लिए वीडियो में दिए गए आईडी को सर्च करें। जज़ाकल्लाह।